Hello friends, once again welcome back. आज के इस वीडियो में हम लोग PSY-100 question paper को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कि इसमें किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे। ठीक है, ये पेपर का टाइटल है communication skill and personality development. Communication skill and personality development अर्थात, अ, संचार कौशल एवं व्यक्तित्व विकास। संचार कौशल एवं व्यक्तित्व विकास आपका क्या है, तो पेपर का टाइटल है और पेपर कोड क्या है, तो PSY-100, PSY-100। ये हाल ही में पेपर हुआ है, ऑलमोस्ट चौबीस को, चौबीस तारीख को ये पेपर हुआ था। आ, तो इस पेपर को आज हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। इसमें कुछ, अ, डिस्क्रिप्टिव, अ, आपको पता है आपका पैटर्न क्या है, तो कुछ, अ, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पे, अ, दे, दिए जाते हैं जिसमें से, अ, जिनकी संख्या आपकी कुल छः होती है और आपको तीन क्वेश्चन करना रहता है। किसी भी तीन क्वेश्चन को उठा के आप आंसर कर सकते हो। ठीक है, तो इसमें पहला क्वेश्चन देख लेते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, तो, अ, पहला क्वेश्चन है व्यक्तित्व के निर्धारकों की व्याख्या कीजिए। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो describe the determinants of personality, यानी कि व्यक्तित्व के निर्धारकों की व्याख्या कीजिए। ये आपका पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन है अभिवृत्ति के संप्रत्यय, यानी कि अभिवृत्ति के संप्रत्यय एवं घटकों का वर्णन कीजिए। कह रहा है कि explain the concept and components of attitude, explain the concept and components of attitude. तो ये एक्सप्लेन करने के लिए कह रहा है कि अभिवृत्ति के जो संप्रत्यय हैं यानी सिद्धांत हैं और घटक हैं उनकी, अ, उनका वर्णन कीजिए। ठीक, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न, निम्न आत्मसम्मान यानी कि लो सेल्फ स्टीम की परिणतियों की विवेचना कीजिए। लो सेल्फ स्टीम की परिणतियों की विवेचना कीजिए। अ, ती-, चौथा क्वेश्चन है, कह रहा है कि एक्सप्लेन स्मार्ट गोल, स्मार्ट लक्ष्य की व्याख्या करें। पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है, throw the light on active listening skill, यानी कि सक्रिय श्रवण कौशल पर प्रकाश डालें। छठवां क्वेश्चन आपका है explain the concept of ICT, ICT, ICT के संप्रत्यय यानी कि सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए या वर्णन कीजिए। ठीक, ये आपके कुल छः क्वेश्चन हैं और इसमें से सबको पता है कि तीन क्वेश्चन करना रहता है। उसके बाद अब हम लोग आते हैं, अ, जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है उस पर। तो उसमें आपका पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या व्यक्तित्व के सैद्धांतिक संप्रत्यय के लिए सत्य नहीं है। अ, थोड़ा सा इंग्लिश फॉर्म में देख लेते हैं। कह रहा है कि which of the following is not true for the theoretical concept of personality, which of the Following is not true for the theoretical concept of personality. तो इसमें ऑप्शन दे रहा है डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन यानी कि गतिक संगठन। दूसरा ऑप्शन है साइक साइको फिजिकल सिस्टम यानी कि मनोदैहिक तंत्र। तीसरा ऑप्शन है स्टैटिक यानी कि अस्थाई। चौथा ऑप्शन है यूनिक अद्वितीय। तो इसमें आपका जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, स्टैटिक अस्थाई। आपका व्यक्तित्व क्या होता है? व्यक्तित्व का जो संप्रदाय कॉन्सेप्ट होता है, सैद्धांतिक जो कॉन्सेप्ट होता है, तो वो अस्थाई नहीं होता, ठीक है, डायनेमिक होता है। क्या होता है? डायनेमिक ऑर्गेनाइजेशन है, ये गतिक है, हमेशा चेंज होता रहता है, चेंजेबल है, डायनेमिक चेंज चेंजेस इसमें होते रहते हैं। तो इसमें आपका स्टैटिक जो है वो आपका रॉन्ग हो जाएगा, मतलब ये सही हो जाएगा, यहाँ सत्य नहीं है। पूछा है कि निम्न निम्नलिखित में से क्या व्यक्तित्व के सैद्धांतिक संप्रदाय के लिए सत्य नहीं है, तो अस्थाई, ठीक है, स्टैटिक सत्य नहीं है। उसके बाद है which which one of the following is relate to trait theory of personality, यानी कि ट्रेट ये थ्योरी है, इनमें से इन चारों ऑप्शन में से ट्रेट थ्योरी से कौन रिलेट करता है, कौन संबंधित है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व के शील गुण सिद्धांत से संबंधित है। तो पहला ऑप्शन है कैटेल, दूसरा ऑप्शन है फ्रायड, तीसरा ऑप्शन है यंग और चौथा ऑप्शन है अल्फ्रेड। तो देखो हमारा जो ऑप्शन सही होगा वो डी सही होगा, लेकिन इसमें जो आंसर दिया गया है अल्फ्रेड वो गलत है। वो क्या है? गलत है। आपका यहाँ पे होना चाहिए गार्डन एलपोर्ट या एलपोर्ट होना चाहिए, अल्फ्रेड नहीं, एलपोर्ट। एलपोर्ट सही है, यहाँ पे अल्फ्रेड दे दिया है, तो हमको क्या करना है, हमको तो सही मार्क करना है, ये सही करेगा बोर्ड, ठीक। इस, आ, इस ये आपका आंसर गलत है, यहाँ पे अल्फ्रेड ना होके एलपोर्ट होना चाहिए था, तो डी ऑप्शन क्या करेंगे, सही मार्क कर देंगे। उसके बाद है तीसरा क्वेश्चन, शेल्डन ने व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए हैं। Sheldon has given three types of personality, they are, उनमें से इनमें से कौन से हैं वो थ्री टाइप्स? तो पहला ऑप्शन में दिया है प्लेटीमार्फिक, प्लेटीमार्फिक, एंडोमार्फिक, एक्टोमार्फिक। दूसरा ऑप्शन है एंडोमार्फिक, मेसोमार्फिक, एक्टोमार्फिक। तीसरा ऑप्शन है मेसोमार्फिक, एंडोमार्फिक, सोमेटोमार्फिक। चौथा ऑप्शन है डी, सॉरी डी ऑप्शन है सोमैटोमार्फिक, एक्टोमार्फिक और मेसोमार्फिक। तो इसमें आपका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, एंडोमार्फिक, मेसोमार्फिक, एक्टोमार्फिक। ये आपका जो आ, शेल्डन है, आपके जो शेल्डन वैज्ञानिक हैं उन्होंने व्यक्तित्व के तीन प्रकार बताए हैं, वो कौन-कौन से हैं? तो शेल्डन के द्वारा व्यक्तित्व के प्रकार कौन-कौन से हैं? तो एंडोमार्फिक है, मिसोमार्फिक और एक्टोमार्फिक, ये आपके व्यक्तित्व के प्रकार हैं गिवन बाय शेल्डन। ठीक, उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, क्रेशमर द्वारा दिए गए व्यक्तित्व प्रकार में सम्मिलित नहीं है। कह रहा है कि which one of the following is not type of personality given by Kretschmer. Kretschmer के द्वारा दिए गए व्यक्तित्व प्रकार में सम्मिलित नहीं है, इनमें से कौन सम्मिलित नहीं है? तो इसमें आपका एथलेटिक, पहला ऑप्शन क्या कह रहा है? तो एथलेटिक है, दूसरा ऑप्शन है एस्थेनिक, एस्थेनिक है, तीसरा ऑप्शन है एस्थेटिक और चौथा ऑप्शन है पिकनिक। तो देखो जो सी ऑप्शन है वो गलत है, ठीक है। ये आपके क्रेशमर द्वारा जो व्यक्तित्व के टाइप्स इन्होंने दिए हैं तो इसमें जो सी ऑप्शन है वो नहीं है, इसके जगह पे उन्होंने डिस्प्लास्टिक, ठीक है, डिस्प्लास्टिक को बताया है। जो आपका ये सी ऑप्शन है क्वेश्चन के हिसाब से ये क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे क्या पूछा गया है, क्रेशमर द्वारा दिए गए व्यक्तित्व प्रकार में सम्मिलित नहीं है। तो देखो इन्होंने चार प्रकार बताए थे व्यक्तित्व के, उसमें आपका आता है एथलीट, एथलेटिक, एस्थेनिक। देखो पहला आता है और बी दूसरा आता है और डी आता है। एस, ये जो एस्थेटिक है सी ऑप्शन ये नहीं आता है, इसके जगह पे आपका आ जाएगा डिस्प्लास्टिक, ठीक, डिस्प्लास्टिक। तो आपका सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व का एक निर्धारक नहीं है? कह रहा है कि which one of the following is not determinant of personality, यानी कि निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व का एक निर्धारक नहीं है? तो जैविक निर्धारक, ये तो बिल्कुल सच है, बायोलॉजिकल डिटर्मिनेंट्स। इसके बाद है प्रायोगिक निर्धारक, सामाजिक निर्धारक, सांस्कृतिक निर्धारक। तो इसमें जो आपका बी ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आपके व्यक्तित्व का निर्माण या निर्धारक कह सकते हैं, डिटर्मिनेंट्स, प्रायोगिक निर्धारक नहीं है, ठीक है। प्रयोग से आ, किसी के भी व्यक्तित्व का निर्धारण नहीं होता है, लेकिन जैविक निर्धारण है, ठीक। जैविक निर्धारण में आपके जीन्स आ गए, ये क्या करते हैं तो आपके व्यक्तित्व का निर्माण करते हैं। और सामाजिक निर्धारक ये भी सही सही है, सांस्कृतिक निर्धारक। तो इसमें आपका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ये नहीं है, ठीक है। पूछा है निम्नलिखित में से कौन व्यक्तित्व का एक निर्धारक नहीं है, तो वो है बी, ठीक, अगला क्वेश्चन है, अभिवृत्ति है यानी कि attitude, an attitude is, attitude क्या है? तो किसी विशेष व्यक्ति पर व्यक्ति, व्यक्ति का विश्वास, ये क्या है? एटीट्यूड है। एट पूछ रहा है कि एटीट्यूड है तो क्या है? चार ऑप्शन दिया है। तो पहला ऑप्शन है किसी विशेष विषय पर व्यक्ति का विश्वास। आई होप कि आप लोगों को ये दिख रहा होगा, मैं थोड़ा सा जूम कर देती हूँ। कह रहा है दूसरा ऑप्शन है किसी वस्तु के प्रति व्यक्तित्व के व्यक्ति के भाव, किसी वस्तु के प्रति व्यक्ति के भाव। तीसरा ऑप्शन है किसी घटना के प्रति व्यक्ति का व्यवहार। और चौथा ऑप्शन है किसी वस्तु या घटना के प्रति व्यक्ति की एक विशेष प्रकार की सोच, भाव एवं व्यवहार। कह रहा है कि a person way of thinking, feeling and behaving in a particular manner toward an object और इवेंट। तो आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ये आपका एटीट्यूड होता है जो किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना के प्रति व्यक्ति की एक विशेष प्रकार की सोच, भाव एवं व्यवहार को दर्शाता है। ये क्या है? एटीट्यूड है। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, अभिवृत्ति के तीन घटक हैं। कह रहा है कि अभिवृत्ति के तीन घटक हैं। तो इसमें आपका पहला ऑप्शन दिया है भाव, संज्ञान एवं व्यवहार। कह रहा है कि the three components of attitude, वो कौन कौन से हैं? तो अफेक्टिव, कॉग्निटिव एवं एवं बिहेवियरल। ठीक है, तो बी ऑप्शन क्या कह रहा है? Affective, physical, cognitive. C option क्या कह रहा है? कॉग्निटिव, फिजिकल, बिहेवियरल। ठीक है, डी ऑप्शन क्या कह रहा है? फिजिकल, कॉग्निटिव, बिहेवियर। ठीक, तो जो आपका ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, भाव, संज्ञान एवं व्यवहार, अफेक्टिव, कॉग्निटिव एवं बिहेवियर। ठीक है, ये आपका डी ऑप्शन क्या हो, ए सॉरी ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अभिवृत्ति के ये तीन घटक हैं, भाव, संज्ञान एवं व्यवहार। अब आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक अभिवृत्ति निर्माण को प्रभावित करता है? यानी कि which one of the following factors affecting attitude formation, यानी कि एटीट्यूड जब बनता है तो उसको प्रभावित करने का कार्य कौन करता है? तो पहला ऑप्शन है, मैं थोड़ा सा जूम कर देती हूँ इसको। पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन कह रहा है परिवार, दूसरा ऑप्शन है मित्र, तीसरा ऑप्शन है अनुबंधन और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो ये इसमें आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से कारक अभिवृत्ति निर्माण को प्रभावित करते हैं? तो ये सभी क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद है क्रिया प्रसूत अनुबंधन अभिवृत्ति को प्रभावित करता है, यानी कि operant conditioning affect attitudes by, कह रहा है कि operant conditioning affect attitude by किसके द्वारा क्रिया प्रसूत अभिवृत्ति क्या होती है, प्रभावित होती है। यही आपका क्वेश्चन का सेंस है। तो इसमें दिया है किसी वस्तु घट व्यक्ति या घटना के प्रति धनात्मक संवेग का निर्माण निर्माण कर। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है वांछित अभिवृत्ति को मजबूत कर तथा अवांछित को कमजोर कर। सी ऑप्शन है दूसरों के व्यवहार के प्रेक्षण के बाद अभिवृत्ति में परिवर्तन। उसके बाद है आपका तीस डी ऑप्शन संज्ञानात्मक विसंगतता उत्पन्न करना। तो इसमें आपका जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। दूसरे दूसरों के व्यवहार के प्रेक्षण के बाद अभिवृत्ति में परिवर्तन ही क्या है, तो क्रिया पशु प्रसूत अनुबंधन अभिवृत्ति को प्रभावित करता है। ठीक, अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से क्या अभिवृत्ति निर्माण का एक तरीका नहीं है? पूछ रहा है कि which one of the following is not way to form attitude. तो इसमें आपका पहला ऑप्शन है डिसीजन मेकिंग, दूसरा ऑप्शन है डायरेक्ट एक्सपीरियंस, तीसरा ऑप्शन है सोशल इन्फ्लुएंस और चौथा ऑप्शन है फॉर्मल एजुकेशन। तो देखो आपका इसमें कह रहा है कि निर्णय निर्माण, डिसीजन मेकिंग, और अगला ऑप्शन है प्रत्यक्ष अनुभव, उसके बाद है सामाजिक प्रभाव, उसके बाद है औपचारिक शिक्षा। तो इसमें देखो जो आपका ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, डिसीजन मेकिंग। ठीक है, डिसीजन मेकिंग क्या करेगा, डिसीजन मेकिंग क्या करेगा, तो ये अभिवृत्ति निर्माण निर्माण का तरीका नहीं है डिसीजन मेकिंग, ये बिल्कुल ही इन फैक्टर से ये अलग हो जा रहा है। तो इसमें आपका ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बाकी प्रत्यक्ष अनुभव, सामाजिक प्रभाव, औपचारिक शिक्षा, ये सब आपके अभिवृत्ति के निर्माण में या, यानी कि एटीट्यूड के फॉर्म को जब एटीट्यूड बनता है तो उसको प्रभावित करने का कार्य करते हैं। ठीक है, अभिवृत्ति निर्माण का एक तरीका नहीं है, क्या नहीं है, तो निर्णय निर्माण डिसीजन मेकिंग आपके अभिवृत्ति निर्माण का तरीका नहीं है। बाकी प्रत्यक्ष अनुभव, सामाजिक प्रभाव और औपचारिक शिक्षा ये आपके अभिवृत्ति यानी कि एटीट्यूड को बनाने का कार्य करते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या आत्मसम्मान को परिभाषित नहीं करता है? निम्नलिखित में से क्या आत्मसम्मान को परिभाषित नहीं करता है? कह रहा है कि which of the following does not define self esteem. तो पहला ऑप्शन कह रहा है आत्म आत्म प्रत्यय का धनात्मक या ऋणात्मक मूल्यांकन। मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देती हूँ।
कह रहा है कि आत्म प्रत्यय का धनात्मक या ऋणात्मक मूल्यांकन। उसके बाद है, दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं, इसकी समझ। ठीक है, बी ऑप्शन है दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं, इसकी समझ। सी ऑप्शन है कभी-कभी परिवार, समूह और संस्कृति के विचार नैतिकता और मूल्य पर निर्भर करता है। डी ऑप्शन है हमारे व्यक्तिगत योग्यता का मूल्यांकन। तो इसमें आपका जो आ, क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से क्या आत्मसम्मान को परिभाषित नहीं करता है? निम्नलिखित में से क्या आत्मसम्मान को परिभाषित नहीं करता है? निम्नलिखित में से क्या आत्मसम्मान को परिभाषित नहीं करता है? तो आत्म प्रत्यय का धनात्मक या ऋणात्मक मूल्यांकन। दूसरा ऑप्शन है दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं, इसकी समझ। कभी-कभी परिवार, समूह और संस्कृति के, तीसरा ऑप्शन है कभी-कभी परिवार, समूह और संस्कृति के विचार, नैतिकता और मूल्य पर निर्भर करता है। तो इसमें आपका जो सी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आ, आपका ट्वेल्व क्वेश्चन नंबर है, उच्च आत्मसम्मान की एक मुख्य परिणति है। उच्च आत्मसम्मान की एक मुख्य परिणति है, तो इसमें आपका ऑप्शन है निर्णय निर्माण में कमी, दूसरा ऑप्शन है दूसरों के साथ खराब संबंध, तीसरा ऑप्शन है आत्मविश्वास में कमी, और चौथा ऑप्शन है पात्रता एवं सुरक्षा का भाव। तो डी ऑप्शन आपका इसमें क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। पात्रता एवं सुरक्षा का भाव, feeling a worth and security, ये आपके उच्च आत्मसम्मान यानी कि हाई हाई आप सेल्फ स्टीम की मुख्य परिणति है, मेजर कॉन्सिक्वेंस है कि आप पात्रता एवं सुरक्षा का भाव वहाँ पे क्या होता है, प्रकट होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या निम्न आत्मसम्मान का लक्षण नहीं है? क्या निम्न यानी कि लो सेल्फ स्टीम का लक्षण नहीं है? नहीं है तो वो है आपका आ, देख लेते हैं ऑप्शन में, कह रहा है अति सामान्यीकरण यानी कि ओवर जनरलाइजेशन। दूसरा ऑप्शन है मानसिक निस्पंदन, मेंटल फिल्टरिंग। तीसरा ऑप्शन है एसर्टिवनेस यानी कि निश्चयात्मकता। उसके बाद है ऋणात्मक निष्कर्षों पर कूदना, जंपिंग टू नेगेटिव कंक्लूजन। देखो अगर इसकी विशेषता पूछता कि निम्न आत्मसम्मान की क्या विशेषता है, तो ऋणात्मक निष्कर्षों पर कूदना ये आपके निम्न आत्मसम्मान की विशेषता है कि जो जिनका सेल्फ स्टीम निम्न होता है, लो क्वालिटी का होता है, वो हमेशा निगेटिव चीज़ों पे ही उनका माइंड जंप करता है। लेकिन जिस, जिसका सेल्फ स्टीम हाई होता है वो हमेशा क्या होते हैं तो असर्टिव सो थॉट रखते हैं, यानी कि जो जो भी निश्चय लेते हैं, जो भी काम करते हैं, उनमें पूरा उनका कॉन्फिडेंट होता है। तो इसमें आपका जो कह रहा है कि निम्न में से क्या आत्मसम्मान का लक्षण नहीं है, तो वो है सी। ये निम्न आत्मसम्मान के लिए नहीं है, ये हाई आत्मसम्मान यानी कि हाई सेल्फ स्टीम के लिए है, लो सेल्फ स्टीम के लिए नहीं है। तो सी आप ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, आत्मविश्वास का अर्थ है। आत्मविश्वास का क्या अर्थ है? तो अपने प्रति दूसरों के मूल्यांकन पर विश्वास, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है अपने तथा अपनी योग्यताओं पर विश्वास। तीसरा ऑप्शन है स्वयं को न कार्यों से रोकना, स्वयं को नए कार्यों से रोकना। और तीसरा, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखो इसमें ऐसे आपका बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा, अपने तथा अपनी योग्यताओं पर विश्वास करना, ये क्या है? आत्मविश्वास का अर्थ है। अगला क्वेश्चन है, आत्मविश्वास बढ़ाने का एक तरीका है। आत्मविश्वास बढ़ाने का एक तरीका है अपनी गलतियों को स्वीकार ना करें। दूसरा ऑप्शन है दूसरों की कमजोरियों को चिन्हित करें, आइडेंटिफाई अदर्स वीकनेस। ये आप आ, क्या कह रहा है, ऑप्शन दे रहा है। तीसरा ऑप्शन है स्वयं से बात करने से बचे। तीसरा ऑप्शन, चौथा ऑप्शन है आत्मस्वीकृति का अभ्यास करें, प्रैक्टिस सेल्फ एक्सेप्टेंस। तो इसमें आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ये सब आ, क्या है तो गलत है। ये आत्मविश्वास बढ़ाने का तरीका नहीं है कि अपनी गलतियों को स्वीकार ना करें, अपनी गलतियों को हमेशा स्वीकारें। ये इससे क्या बढ़ता है तो आत्मविश्वास बढ़ता है। उसके बाद है दूसरों की कमजोरियों को चिन्हित करें। दूसरों की कमजोरियों को हम क्यों देखें, हम हमें सबसे पहले अपनी कमजोरियों को देखना चाहिए, क्योंकि हमें अपने आप को सुधारना है, दूसरे को तो हम सुधार नहीं सकते, ठीक है। तो ये भी आपका हो गया, ये भी आपका आत्मविश्वास बढ़ाने का तरीका नहीं है। तो इसमें आपका जो बेस्ट ऑप्शन है वो है आत्मस्वीकृति का अभ्यास करें। तो डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन पे आते हैं, संचार की बाधाओं को दूर किया जा सकता है। संचार की बाधाओं को दूर किया जा सकता है सक्रिय श्रवण यानी कि एक्टिव लर्निंग द्वारा, शिकायत करके, परिहार द्वारा, सूचना अभित्वार द्वारा। और थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं, barrier to communication can be overcome by active listening, complaining, avoiding information overload. देखो तो इसमें जो एक्टिव लिसनिंग है यह ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा कि सक्रिय श्रवण द्वारा हम संचार की बाधाओं को दूर कर सकते हैं। अब मान लो कि हम कुछ बता रहे हैं आपको, आप उसे सुन ही नहीं रहे हो, लिसन ही नहीं कर रहे हो, तो क्या होगा, वो संचार में एक बैरियर क्रिएट कर रहा है। अगर आप अच्छे से उसको सुन रहे हो तो उसमें कुछ भी बैरियर क्रिएट नहीं हुआ, कुछ भी रुकावट जैसा नहीं हुआ। अगर आपने नहीं सुना तो हो सकता है कि कोई बैरियर होगा, या आप सुनना ही नहीं चाहते, एक्टिव लर्निंग ही नहीं आपकी, एक्टिव लिसनिंग ही नहीं आपकी, तो वो क्या है, आपके संचार की बाधाओं को बढ़ाता है। लेकिन अगर जब आप किसी भी चीज़ को अच्छे से सुन लेते हो, समझ लेते हो, तो वो संचार की बाधाओं को उससे क्या किया जा सकता है, दूर किया जा सकता है। संचार किसे कहते हैं? तो अपने विचारों का आदान प्रदान करना, यानी कि जब हम अपने विचारों का दूसरे व्यक्ति के साथ आदान प्रदान करते हैं या एज इट इज़ उसको समझा दे, देते हैं जो हम समझ रहे हैं उस चीज़ को एज इट इज़ अगर हम दूसरे को समझा दिए तो क्या होता है, संचार होता है। किसी बात को समझाना हो सकता है, ठीक है, न्यूज़ देना होता है, तो जब हम अपने बातों को जैसे हम समझ रहे हैं वैसे ही अगर उसको समझा दिए तो क्या कहलाता है, वही कम्युनिकेशन कहलाता है। वही कह रहा है कि संचार, अगर वो हमारी बातों को एज इट इज़ वो नहीं सुनता है, नहीं समझता है, तो संचार नहीं कहा जाएगा। तो वही कह रहा है कि संचार की बाधाओं को दूर किया जा सकता है किसके द्वारा, तो एक्टिव लिसनिंग के द्वारा। इसमें आपका ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन अवाचिक संप्रेषण का घटक नहीं है, यानी कि which of the following is not an elements of non verbal communication, यानी कि कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अवाचिक संप्रेषण का घटक नहीं है। तो पहला ऑप्शन है भाव भंगिमा, आ, उसके बाद दूसरा ऑप्शन है शरीर की मुद्रा, तीसरा ऑप्शन है नेट नेत्र संपर्क, चौथा ऑप्शन है प्रति मिनट बोले गए शब्दों की अब आवृत्ति। ये सब क्या है, तो ये सब आपके क्या है, ऑप्शन है। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अवाचिक संप्रेषण का घटक नहीं है, निम्नलिखित में से कौन अवाचिक संप्रेषण का घटक नहीं है। आपका क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन अवाचिक संप्रेषण का घटक नहीं है। अवाचिक का मतलब क्या होता है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। तो इसमें आपका आ जाएगा प्रति प्रति मिनट बोले गए शब्दों की आवृत्ति। ये क्या है, तो अवाचिक संप्रेषण का घटक नहीं है। अवाचिक में क्या करना है, तो शब्द नहीं बोलने हैं, भाव भंगिमा यानी कि गेस्चर, आप कुछ भाव बना रहे हो, शरीर की मुद्रा दिखा रहे हो, नेत्र जो आई कांटेक्ट होता है वो दिखा रहे हो, ये सब क्या है? तो अवाचिक संप्रेषण इसके साथ होता है, ठीक है। यानी कि हम बिना बोले हम चीज़ों को समझा देते हैं। अगर कोई बात होती है, कुछ खाना होता है, तो भाव को देख के हम समझ जाते हैं कि आ, क्या रिएक्शन है, ठीक है। तो वो सब क्या है? अवाचिक संप्रेषण है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है, जिसमें शब्दों का प्रयोग नहीं करके शरीर के पोस्चर, गेस्चर का, पोस्चर का, आई कांटेक्ट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उसके बाद इसमें आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन अवाचिक संप्रेषण का घटक नहीं है? तो वो है प्रति मिनट बोले गए शब्दों की आवृत्ति, इसमें शब्द ही नहीं बोलना है, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आते हैं, अगले क्वेश्चन पे, श्रोता की आँखों में देखना बताता है कि वक्ता असभ्य है। पहला ऑप्शन है, कह रहा है कि looking into the eyes of the audience shows that the speaker is असभ्य, यानी कि इम्पोलिट, इम्पोलाइट। बी ऑप्शन है अशिष्ट, यानी कि रूड है, अशिष्ट है। सी ऑप्शन है आत्मविश्वासी है, कॉन्फिडेंट है, एरोगेंट है, घमंडी है, अभिमानी है या आत्मविश्वासी है। तो इसमें आपका जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। सी ऑप्शन क्या कह रहा है कि आत्मविश्वासी है, श्रोता की आँखों में देखना बताता है कि जो स्पीकर है वो क्या है, आत्मविश्वासी है। तो सी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है कि पार परावाचिक संचार का अर्थ वह सूचनाएँ हैं जो प्रेषित होती हैं। कह रहा है कि परावाचिक यानी कि पैरावर्बल कम्युनिकेशन। देखो ये क्वेश्चन इतना इंटरेस्टिंग है, इसको अच्छे से समझेंगे। पैरावाचिक, परावाचिक संचार का अर्थ वह सूचनाएँ हैं जो प्रेषित होती हैं। कह रहा है कि paraverbal communication refers to the message that we transmit through. किसके द्वारा ये ट्रांसमिट होता है? तो भाव भंगिमा तथा शारीरिक मुद्रा द्वारा, भाव भंगिमा तथा शारीरिक मुद्रा द्वारा। दूसरा ऑप्शन है आवाज के स्वर, आवाज के स्वर उतार चढ़ाव तथा गति पेंसिंग द्वारा। तीसरा ऑप्शन है कथन की विषय वस्तु द्वारा। तो और चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो देखो इसमें जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। बी ऑप्शन क्या कह रहा है कि आवाज के स्वर उतार चढ़ाव तथा गति द्वारा। देखो नॉन पैरावर्बल कम्युनिकेशन क्या होता है? तो देखो एक शब्द मान लो, एक शब्द जब हम अलग अलग एटीट्यूड से बोलते हैं तो उसके भाव भी अलग अलग होते हैं। जैसे पीके मूवी आप लोग देखेंगे तो उसमें अच्छा को कई बार कई भाव में बोला गया था, जैसे अच्छा, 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 इस तरह से करके कई भाव में बोला गया था। तो ये जो अच्छा कहने का तरीका है, कई तरह से तरीका है, तो वही तरीका क्या है, पैरावर्बल कम्युनिकेशन है। यानी कि हम एक ही शब्द को कई भाव में बोलकर कई अर्थ उसके ला सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक पैरावर्बल कम्युनिकेशन समझ में आ गया। तो ये आपका आ, स्वर यानी कि शब्दों के द्वारा और उतार चढ़ाव के द्वारा हम उसके अर्थ को क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं। शब्द वहीं रहते हैं। आ, कुछ आ, हमारे बोलने के तरीके से वो क्या होता है, उसके अर्थ चेंज होते रहते हैं। तो वही कह रहा है कि परावाचिक संचार का अर्थ वह सूचनाएँ हैं जो प्रेषित होती हैं आवाज़ के स्वर, उतार चढ़ाव तथा गति पेशिंग द्वारा। तो इसमें आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संचार का घटक नहीं है? तो देखो ये भी क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा डाउट नहीं है, पूरा क्लियरेंस है कि ये गलत क्वेश्चन है। ठीक है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन संचार का घटक नहीं है, विच घटक नहीं है, which one of the following is not a component of communication. तो देखो इसमें आपके ये जो तीनों ऑप्शन है ये करेक्ट हैं, ये तीनों ही आपके संचार के घटक नहीं है, कंपोनेंट्स नहीं है। कंपोनेंट्स की बात की जाए तो प्रतिपूर्ति यानी कि फीडबैक आपका एकलौता इसमें आपका संचार का घटक है, बाकी ये तीनों ऑप्शन ही गलत है। तो इसमें देना चाहिए था कि निम्नलिखित में से संचार के घटक, संचार का घटक है तो ये प्रतिपूर्ति हो जाता। अब दिया है नहीं है तो नहीं है तो ये तीनों ही नहीं है, वाचिक सूचना भी नहीं है, परावाचिक सूचना भी नहीं है, अवाचिक सूचना भी नहीं है। ये आपके किसके वर्बल कम्युनिकेशन के क्या है, टाइप्स हैं। तो इसमें आपका एक ही ऑप्शन ये प्रतिपूर्ति। ठीक है, तो इसमें आप लोग भी अपने हिसाब से मार्क कर सकते हो। तो हम तो इसी को मार्क करेंगे प्रतिपूर्ति को कि कौन सा संचार का घटक नहीं है, तो नहीं गलती से दे दिया होगा या अब बोर्ड जाने उसका तरीका, लेकिन यहाँ पे प्रतिपूर्ति क्या है तो संचार का घटक है, और ये पूछा है नहीं है तो ये तीनों ही नहीं है, ये आपके वर्बल कम्युनिकेशन के क्या हैं, टाइप्स हैं। तो इसमें आपका अब देख लो आपको क्या मार्क करना है, हम तो कुछ नहीं कहेंगे इसमें, क्वेश्चन आपको समझ में आ ही गया होगा। उसके बाद है ट्वेंटी एट, उनके हिसाब से तो डी ही ऑप्शन सही होना चाहिए। उसके बाद है D twenty eight number question, दूसरों की बात सुनने और अनुक्रिया करने का ऐसा तरीका है जो आपकी समझ को बढ़ाता है। ठीक है, क्या कह रहा है, कि दूसरों की बात is the way of listening and responding to another person that improves mutual understanding, यानी कि दूसरों की बात सुनने और अनुक्रिया करने का ऐसा तरीका है जो आपकी समझ को क्या करता है, बढ़ाता है, तो वो है सक्रिय श्रवण। दूसरा ऑप्शन है निष्क्रिय श्रवण, सी ऑप्शन है केवल सुनना, चौथा ऑप्शन है बुरा बुरा श्रवण यानी कि पुअर लिसनिंग। तो इसमें आपका D A option, sorry A option क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। सक्रिय श्रवण द्वारा, एक्टिव लिसनिंग द्वारा हम दूसरों की बात सुनने और अनुक्रिया करने का ये एक ऐसा तरीका है, एक्टिव लिसनिंग, दूसरों की बात सुनने और अनुक्रिया करने का ऐसा तरीका है जो आपकी समझ को क्या करता है, इम्प्रूव करता है, आपकी अंडरस्टैंडिंग को, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग को इम्प्रूव करता है। कौन इम्प्रूव करता है? तो सक्रिय श्रवण यानी कि एक्टिव लिसनिंग, एक्टिव लिसनिंग। तो इसमें आपका ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, सक्रिय श्रवण, सक्रिय श्रवण के, सक्रिय श्रवण तीन आर पर आधारित हैं, वो कौन कौन से हैं? तो इसमें आपका है पहला ऑप्शन रिपीट, रिफ्लेक्ट और रिएक्ट, रिपीट, रिफ्लेक्ट और रिएक्ट। बी ऑप्शन है reflect, respond, react. C option है repeat, reflect, respond. D option है रिफ्लेक्ट, रिस्पॉन्ड, रिमेंबर। तो देखो इसमें आपका जो सी ऑप्शन है, मैं थोड़ा सा जूम कर देती हूँ इसको, जो आपका सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, रिपीट, रिफ्लेक्ट, रिस्पॉन्ड। ये आपकी सक्रिय श्रवण के तीन आर है, three R's of active listening, three R's of active listening, यानी कि सक्रिय श्रवण के ये थ्री आर हैं जो सक्रिय थ्री आर, इन थ्री आर पे ही क्या होता है, तो सक्रिय श्रवण यानी कि एक्टिव लिसनिंग आधारित होता है, बेस्ड होता है, ठीक है। तो वो कौन कौन से हैं, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Repeat, reflect, respond, repeat, reflect, respond. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी पे, किसी परिस्थिति में दूसरे के सामाजिक दृष्टिकोण से, किसी परिस्थिति में दूसरे के सामाजिक दृष्टिकोण से यह समझ सकने की क्षमता कि वह व्यक्ति कैसा अनुभव कर रहा है कहलाती है। देखो इसको थोड़ा सा अच्छे से समझने की ज़रूरत है। किसी परिस्थिति में दूसरे के दृष्टिकोण से यह समझ सकने की क्षमता कि वह व्यक्ति कैसा अनुभव कर रहा है कहलाती है। क्या कहलाती है? सहानुभूति कहलाती है? बिल्कुल नहीं। परानुभूति, कि दूरानुभूति, कि उपरोक्त सभी। तो देखो इसमें जो आपका बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। परानुभूति कहलाती है, एम्पैथी कहलाती है। जब आ, हम दूसरे की परिस्थितियों या दृष्टिकोण को देखकर ये समझ जाते हैं कि वो व्यक्ति कैसा अनुभव कर रहा है, कैसा फील कर रहा है, तो उसको क्या कहते हैं? एम्पैथी कहते हैं, सिंपैथी नहीं कहते। सिंपैथी क्या होता है? तो सहानुभूति, किसी को किसी चीज़ के लिए सहानुभूति देना, ठीक है, यानी कि उसको ये समझाना कि मतलब मान लो कोई घटना हो गई तो हम सहानुभूति देते हैं, ठीक है, लेकिन उसकी फीलिंग्स को अगर हम समझ रहे हैं तो क्या है? एम्पैथी है। उसकी, उसके दुख को समझ रहे हैं तो क्या है? एम्पैथी है। तो देखो कह रहा है कि the ability to imagine how another person is feeling and in a situation from their points of view is called क्या है? Empathy, is called empathy. तो आपका इसमें बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। परानुभूति क्या है? परानुभूति क्या है? तो ये इसमें आ, सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्व्यक्तिक संबंध सामाजिक साहचर्य है। अंतर्व्यक्तिक संबंध सामाजिक साहचर्य है। Interpersonal relation is a social associate between दो लोगों के मध्य, समूहों के मध्य, परिवारों के मध्य, उपरोक्त सभी। तो देखो यहाँ पे दे रहा है कि interpersonal relation is a social associate associate between two person, groups, families, all of all the aboves. तो इसमें आपका डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ये दो या दो से अधिक लोगों के समूह से संबंधित होता है, दो या दो से अधिक लोगों से संबंधित होता है, साहचर्य से संबंधित होता है। तो इसमें देखो दो लोग, दो लोगों के मध्य ये तो बिल्कुल सही है, समूहों के मध्य यानी कि दो से अधिक ये भी सही है, परिवारों के मध्य ये भी सही है। तो डी ऑप्शन आपका इसमें क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, अंतर्वैयक्तिक संबंधों की एक पूर्ववर्ती दशा है। अंतर्वैयक्तिक संबंधों की एक पूर्ववर्ती दशा है, तो इसमें आपका ए ऑप्शन है खराब रिश्ते, दूसरा ऑप्शन है निर्भरता, तीसरा ऑप्शन है सन्निकटता और डी ऑप्शन है आत्ममुग्धता। तो इसमें इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा सा डाउट है, लेकिन इसमें आ, मेरे हिसाब से आपका डिपेंडेंसी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये आपके अंतर्व्यक्ति संबंधों की एक पूर्ववर्ती क्या है, दशा है। अंतर अंतर्व्यक्तिक संबंधों से क्या आ जाती है, निर्भरता आ जाती है। उसके बाद है थर्टी थ्री क्वेश्चन नंबर, संबंध महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि वो व्यक्ति की बहुत सी आवश्यकताओं को पूर्ण करते हैं, सिवाय शक्ति की आवश्यकता, संबंध की आवश्यकता, सामाजिक विनिमय और प्रेम पाने की आवश्यकता। तो वही कह रहा है कि संबंध महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि वो व्यक्ति की बहुत सी आवश्यकताओं को पूर्ण करते हैं सिवाय सामाजिक विनिमय।
यहाँ पे मुझे सॉरी, यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग ऑप्शन को पढ़ेंगे। कह रहा है कि संबंध महत्वपूर्ण होते हैं क्योंकि वो व्यक्ति की बहुत सी आवश्यकताओं को पूर्ण करते हैं, सिवाय शक्ति की आवश्यकता, संबंध की आवश्यकता, सामाजिक विनिमय, प्रेम पाने की आवश्यकता। तो महत्वपूर्ण जो संबंध होते हैं उनमें हम एनर्जी तो नहीं दे सकते, लेकिन जो ये थ्री ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएंगे। आप थ्री ऑप्शन जो आपके हैं उनमें से आवश्यकताओं को पूर्ण करते हैं, सिवाय किस क्या नहीं पूर्ण करते हैं, तो शक्ति की आवश्यकता को नहीं पूर्ण कर सकते हैं, संबंध की आवश्यकता को पूर्ण कर सकते हैं, सामाजिक विनिमय भी हो सकता है और प्रेम पाने की आवश्यकता भी क्या हो सकती है, पूर्ण हो सकती है, लेकिन शक्ति की आवश्यकता वो स्वयं पूरा करेगा। ठीक है, उसके बाद है अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, कह रहा है अंतर्व्यक्तिक संबंधों को सुधारने के तरीकों में सम्मिलित है। अंतर्व्यक्तिक संबंधों को सुधारने के तरीकों में सम्मिलित है, क्या सम्मिलित है? तो खुलापन, उसके बाद है सीमा रेखा का निर्धारण, और तीसरा ऑप्शन है सक्रिय श्रवण। तो अंतर्वैयक्तिक संबंधों को सुधारने के तरीकों में क्या सम्मिलित है? तो एक्टिव लिसनिंग, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। हम जो अंतर्व्यक्तिक संबंध यानी कि जब दो लोगों के व्यक्ति में, जब दो व्यक्तियों में संबंध होता है या दो से अधिक व्यक्तियों में संबंध होता है तो उसको क्या कहते हैं? तो अंतर्वैयक्तिक संबंध कहते हैं। और इसके, इसको सुधारने के तरीकों में आपका एक्टिव लर्निंग, एक्टिव आपका एक्टिव लिसनिंग क्या है, सुधारने का जो तरीका है वो सही है। एक्टिव लिसनिंग क्या है? तो एक्टिव लिसनिंग से यानी कि किसी की बातों को आप सुन के, अच्छे से सुन के आप अंतर्वैयक्तिक संबंध को और इम्प्रूव कर सकते हो, उसकी बातों को सुन के, समझ के और उसको मोटिवेट कर सकते हो। ठीक, अगला क्वेश्चन है, अंतर्वैयक्तिक संबंध सहायक होते हैं तनाव वृद्धि में। अंतर्वैयक्तिक संबंध सहायक होते हैं, पहला ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है कह रहा है कि अंतर्वैयक्तिक संबंध, मैं थोड़ा सा जूम कर देती हूँ, अंतर्वैयक्तिक संबंध सहायक होते हैं तो तनाव वृद्धि में। दूसरा ऑप्शन है हृदय रोग का खतरा कम करने में। सी ऑप्शन है आयु घटाने में। डी ऑप्शन है अवसाद का खतरा कम करने में। तो इसमें आपका जो बी ऑप्शन है ये इन सबसे बेस्ट लग रहा है। तो हृदय का रोग का खतरा कम करने में, तो अंतर्व्यक्ति संबंध तो तनाव में वृद्धि करने के लिए नहीं होता है, है ना, आयु घटाने में नहीं होता है। जो भी नेगेटिव चीज़ें हैं उनको आपको इग्नोर करना है सबसे पहले।
तो हृदय रोग का खतरा कम करने में, तो बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब दे रहा है छत्तीस क्वेश्चन नंबर, आचरण या प्रक्रिया का इलेक्ट्रॉनिक मानक है। आचरण या प्रक्रिया का इलेक्ट्रॉनिक मानक है, तो वो क्या है? डिजिटल शिष्टाचार। डिजिटल शिष्टाचार, इसमें आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ये आचरण या प्रक्रिया का इलेक्ट्रॉनिक मानक है। उसके बाद है, किसी परिस्थिति में व्यक्ति को डिजिटल संचार के नियम का पालन करना चाहिए। कह रहा है कि किस परिस्थिति में व्यक्ति को डिजिटल संचार के नियम का पालन करना चाहिए, तो किसी को ईमेल भेजते समय, किसी को जन्मदिन का बधाई संदेश भेजते समय, मोबाइल पर लिखित संदेश पढ़ते समय, मोबाइल फ़ोन उठाते समय। तो इसमें आपका ये ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। किसी को ईमेल भेजते समय हमें संचार के नियम का पालन करना चाहिए, ठीक है, संचार के नियमों का पालन करना चाहिए। तो और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, थर्टी एट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आई सी टी के लिए सत्य है? आई सी टी के लिए सत्य है। तो इसमें से, इसमें केवल संचार तकनीक सम्मिलित होता है। कह रहा है कि इसमें केवल संचार तकनीक सम्मिलित होता है। दूसरा ऑप्शन कह रहा है इसमें केवल सूचना तकनीक सम्मिलित होता है। सी ऑप्शन कह रहा है कि सूचना या संचार कोई भी तकनीक सम्मिलित नहीं होती। और डी ऑप्शन कह रहा है सूचना एवं संचार दोनों ही तकनीक सम्मिलित होती है। तो डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अब है सीपीयू के दो मुख्य घटक हैं। तो कह रहा है थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सीपीयू के दो मुख्य घटक हैं, तो वो कौन कौन से हैं? तो पहला ऑप्शन है नियंत्रण इकाई यानी कि कंट्रोल यूनिट एवं A L A L U. उसके बाद है दूसरा ऑप्शन ए एल यू तथा बी यू एस। तो सी ऑप्शन है नियंत्रण इकाई तथा बस। डी ऑप्शन है मुख्य स्मृति तथा नियंत्रण इकाई। तो देखो इसमें आपका जो ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, नियंत्रण इकाई कंट्रोल यूनिट, नियंत्रण इकाई का मतलब कंट्रोल यूनिट एवं ए एल यू। तो ये आपके सीपीयू के मुख्य घटक हैं। अब अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, डिजिटल शिष्टाचार आवश्यक है क्योंकि इंटरनेट, डिजिटल शिष्टाचार आवश्यक है क्योंकि इंटरनेट तक बच्चों की पहुंच को प्रतिबंधित करने के लिए। उसके बाद है दूसरों के साथ सुचारू रूप से ऑनलाइन संचार के लिए। उसके बाद है उपभोक्ता के ऑनलाइन अधिकारों को बढ़ाने के लिए। उसके बाद है उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका ऑलमोस्ट डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को लाइक शेयर करते रहना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, और वीडियो को आ, वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, क्योंकि ये सबके लिए है और सबको ये देखना चाहिए। पर्सनालिटी डेवलपमेंट, communication स्किल, ये हर सिलेबस हर सब्जेक्ट से है, ये पर्सन से रिलेटेड है, ये व्यक्ति से रिलेटेड है, ये आ, आपके विषय में है तो आप पढ़ रहे हैं, नहीं तो ये हर व्यक्ति से रिलेटेड है, ये हर व्यक्ति को जानना चाहिए। ठीक है, ये डेली की चीज़ें हैं, आपको आ, ये इंटरेस्टिंग फैक्ट्स भी हैं और डेली की चीज़ें भी हैं, तो ये आपके लिए आ, मतलब नॉलेजेबल है, आपको जानना चाहिए इन सब चीज़ों को और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी लोग इसके बारे में जानें। ठीक है, तो अगेन वीडियो को लाइक शेयर करते रहना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you very much.